So hello everyone, welcome back to I smart study point. तो देखिए आज का वीडियो 12th Physics के लिए होगा, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन होगा, English Medium वाले बच्चों के लिए होगा, ठीक है। ये ट्वेल्थ 2023 बोर्ड एग्जाम के रिगार्डिंग, ठीक है, ट्वेल्थ का। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो। आज का वीडियो मुझे बताइएगा कि आपको कैसा समझ में आया आज के इस वीडियो में, क्योंकि मैंने जो है फर्स्ट डेरिवेशन सॉल्व कर रहा हूँ English में, और जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि मैं हिंदी मीडियम से पढ़ा हुआ हूँ, ठीक है। कहाँ से पढ़ा हुआ हूँ मैं? हिंदी मीडियम से। ऐसा नहीं है आपको समझ में नहीं आएगा, देखिए आपको पूरा का पूरा समझ में आएगा, लेकिन मुझे बताइएगा कि आपको कैसा समझ में आया। फिर भी अपना फीडबैक मुझे दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, सबको अपना अपना फीडबैक देना है, ठीक है। और अगर ये वीडियो बढ़िया लगता है तो मुझे बताइएगा कि सर बहुत अच्छा वीडियो बनाया आपने, मैं और वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, नए चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपना अपना फीडबैक जरूर देना सब, ठीक है। क्वेश्चन हमारे पास वेरी इंपॉर्टेंट है, क्या है? Magnetic field at the centre of the circular coil carrying current, ठीक है। तो जो ये कॉइल है वो अपने साथ करंट को कैरी करता है, तो उसके सेंटर पे हमें magnetic field का फॉर्मूला फाइंड करना है, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, देखिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम कॉइल बना लेते हैं जो कि circular coil होगी, ठीक है। ध्यान से समझते रहिएगा सब चीज़ें। तो यहाँ पे मैं बना लेता हूँ, ठीक है। तो आप लोग आराम से बनाइएगा, कंपास से आप लोग बनाएंगे तो अच्छा बनेगा, ठीक है। देखिए मेरा थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा बन गया, लेकिन आप लोग कंपास से बनाएंगे तो आपका अच्छा बनेगा। मैं अभी भी आपसे कह रहा हूँ आपको कंपास से बनाना है, ठीक है। मेरा तो भाई टेढ़ा मेढ़ा बन गया, तो आपको इसी से मैं समझा दूंगा। तो आपको कंपास से बनाना है वहाँ पे, ठीक है। जब आप लोग एग्जाम में बनाएंगे तो आप लोग किससे बनाएंगे? कंपास से, ठीक है। तो देखिए मैंने ये बना ली जो कि एक circular coil है, ठीक है, circular coil है। तो ये मैंने बना ली, ठीक है। तो जो अपने साथ ये करंट कैरी करेगी वो कौन सा करंट कैरी करेगी? ये अपने साथ I carry current करेगी, आई, ठीक है, I current carry करेगी, ठीक है। मैं एक स्मॉल एलिमेंट इसका ले लेता हूँ, यहाँ ले लेता हूँ, ठीक है। एक स्मॉल एलिमेंट मैंने ले लिया, ये मैंने एक स्मॉल एलिमेंट इसका लिया है ए बी। क्या लिया है मैंने? एक स्मॉल एलिमेंट ए बी लिया है, जिसको मैं डी एल नाम दे देता हूँ। क्या मैंने इसको नेम दे दिया डी एल, ठीक है। यहाँ पे इसका ओ पॉइंट है, ठीक है, यहाँ इसका क्या है? ओ पॉइंट है। तो और यहाँ पे मैं एक पी पॉइंट ले लेता हूँ, पी पॉइंट। सो इसको जब मैं इससे मिला दूंगा, सो this is, ये आपका क्या होगा? ये आपका आर होता है, रेडियस ऑफ सर्कल, ठीक है। तो ये आपका आर होता है। तो ये मैंने एक आपका डायग्राम ड्रॉ कर लिया। यहाँ पे आपको स्केल से बना, कंपास और स्केल से, स्केल की हेल्प से बनाना है, तो आपका वेरी गुड बनेगा, एकदम बहुत बढ़िया बनेगा आपका, ठीक है। तो ये आपके सारे के सारे पॉइंट होते हैं। Then यहाँ पे जो अपना करंट फ्लो हो रहा था इसमें वो I current flow हो रहा था, ठीक है। सो सॉल्व करते हैं इस डेरिवेशन को, बहुत इंपॉर्टेंट है। So according to Biot Savart law, ठीक है, अकॉर्डिंग टू Biot Savart law. Biot Savart का लॉ क्या होता है? B is equal to mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square, where V is equal to magnetic field and I is equal to current and dl जो है स्मॉल पार्टिकल की लेंथ है और थीटा आपका एंगल है between P and O point, ठीक है। P और O पॉइंट के बीच में जो आपका एंगल बनेगा उसको हम थीटा बोलेंगे, ठीक है। So theta between angle of P and O point, then R जो है distance of two points P and O, ठीक है, इनके बीच का डिस्टेंस है, P और O के बीच का डिस्टेंस क्या आपका R है, ठीक है। So four, four small, small element, four small element, यहाँ पे एन लगा लीजिएगा थोड़ा सा, ठीक है, स्मॉल एलिमेंट। तो स्मॉल एलिमेंट के लिए बायो सावर्ट के लॉ से हम लोग सॉल्व करेंगे। सो स्मॉल एलिमेंट के लिए आपको डी एल लिया हुआ है, तो यहाँ पे आपको लेना पड़ेगा D B, D B is equal to mu zero upon four pi I D L sine theta where ninety degree, इनके बीच में जो एंगल बनना है वो कौन सा बनना है, नाइन्टी डिग्री का। So sine ninety degree upon R square. तो D B is equal to, देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा, D B is equal to mu zero upon four pi I D L upon R square, where sine ninety degree is equal to कितना होता है वन, साइन नाइन्टी की वैल्यू जो होती है वो कितनी होती है, वन होती है, ठीक है। देन आगे हम लोग सॉल्व करेंगे इसको। सो इंटीग्रेटिंग, इंटीग्रेटिंग अबाउट इक्वेशन, तो इंटीग्रेट करेंगे इसका तो हो जाएगा D B, integrating D B is equal to integrating integration mu zero upon four pi I D L R square, ठीक है। सो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, डी जैसे आप हमारे पास डी एक्स होता है, इसका हमारे पास एक्स होता है, ऐसे हमारे पास इंटीग्रेशन डी ए होगा तो इसका हमारा ए होगा, ऐसे इंटीग्रेशन डी बी है तो इसका क्या हो जाएगा हमारा बी हो जाएगा। ये थोड़ा बायोलॉजी वालों के लिए जिन्हें मैथ जिनके पास नहीं है, थोड़ा सा इंटीग्रेशन में प्रॉब्लम आती है उन्हें, ठीक है। So mu zero four pi I और अपॉन आर स्क्वायर, इसको हम कर लेंगे बाहर क्योंकि इसका इंटीग्रेशन नहीं होगा। तो mu zero upon four pi, ये यहाँ से आई आपका बाहर आ जाएगा और यहाँ से आपका ये आर स्क्वायर बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बचेगा integration D L. So B G, B is equal to mu zero upon four pi I upon R square. तो डी एल का जो इंटीग्रेशन होगा वो क्या होगा आपका two pi R, two pi R, R होगा, बिकॉज जो डी एल है वो लेंथ है आपकी कौन सी, ए बी की, और ए बी क्या है, A B circumference of circle, ठीक है। क्या है देखिए ए बी आपका क्या है, सर्क्यूमफेरेंस ऑफ सर्कल है ना। सो सर्क्यूमफेरेंस ऑफ सर्कल क्या होता है अपना, टू पाई आर होता है। सो डी एल का जो इंटीग्रेशन होगा वो आपका टू पाई आर, क्या होगा two pi R. So one R से वन आर कैंसिल हो जाएगा, देन टू से टू टाइम्स कट होगा फोर, देन पाई से पाई कैंसिल। सो रिमेनिंग आपका क्या होगा, B is equal to mu zero, then ऊपर आपका आई बचेगा और अपॉन में क्या बचेगा ये two R, mu zero I, यहाँ पे एक आर बचा था। सो ये आपका फॉर्मूला है कॉइल के सेंटर पे magnetic field का। सो यही हमें फाइंड करना था, ठीक है। अगर मान लीजिए फोर नंबर ऑफ टर्म्स के एन नंबर ऑफ टर्म्स के लिए निकालना हुआ हमें, ठीक है, four N number of, number of turns के लिए हमें निकालना हो तो कुछ नहीं करना, बस एन से इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगी, यानी कि B is equal to mu zero I N upon two R. तो ये हमारा फॉर्मूला इसका होता है। आई होप कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो मुझे अपना अपना फीडबैक जरूर देना आप लोग सभी कि किसको अच्छे समझ में आया, किसको क्या प्रॉब्लम कहाँ पे हुई। मेरा पहला वीडियो था इंग्लिश में, तो मुझे तो पूरी उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कहीं प्रॉब्लम आई होगी फिर भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा, उसको मैं नेक्स्ट टाइम सुधारने की कोशिश करूँगा, ठीक है। सो आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा, अगर आपका फीडबैक अच्छा आता है इस वीडियो में तभी नेक्स्ट वीडियो आएगी। इसका मतलब अगर आपका फीडबैक अच्छा नहीं आया तो मैं समझूंगा कि आपको वीडियो पसंद नहीं आया। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।